तो यहाँ से अगर हम सॉल्व करेंगे तो x को आप रूट एन रख दीजिए, कोई बात नहीं, ये है। तो यहाँ से आपके पास ये रूट एन हो गया, यहाँ होगा रूट एन, बाहर है माइनस वन, ठीक है। अब अगर आप सॉल्व कर रहे हैं, ये है एन, यहाँ इंटीजर है हमारे पास, तो मुझे क्या करना, माइनस से मल्टीप्लाई करें, ठीक है, चलो माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया। तो माइनस से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, तो यहाँ रहेगा और ये आ जाएगा वन माइनस रूट एन। हमने माइनस से तीनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया। अच्छा, फिर क्या किया आपने, रूट एन ऐड कर दिया। सो अगर यहाँ से करेंगे तो रूट एन ऐड करेंगे, ये ज़ीरो आ गया जो आपका आ रहा है। यहाँ पे कितना आ गया, रूट एन ऐड करेंगे तो जी,
सर वन।
तो ये वही जो आपने निकाला आपने सही किया था, जो जिसने भेजा ना उसने गलत भेजा। कहाँ गलती हुई है?
सर पहला स्टेप ही।
हाँ <laughs> ये उसने क्या किया, ऐसा कर दिया है तो गलत हो गया ना। तो आपने जो किया वो ठीक है कि ये है, ये जीरो से वन के बीच आएगी, बट एक यूनिक नंबर आएगी ऐसा नहीं होगा, है ना। सो, उसने दिखा दिया तो वो वहाँ गलती, उससे उसमें जो सॉल्यूशन आपने भेजा उसमें यहाँ गलती हुई है, उसने एक रूट में ले लिया इसलिए गलत है।
यस।
तो इसमें not converge है ना, ये जीरो से वन में आएगी, बट ऐसा नहीं बोल सकते कि हमेशा कोई, मान लो एन अगर एक करोड़ भी है तो एक करोड़ के करस्पॉन्डिंग वैल्यू जीरो आ जाएगी, एक करोड़ वन में डिफरेंट आएगी। तो सीक्वेंस क्या होता है, कन्वर्जेंस का क्या मीनिंग है कि फॉर लार्ज एन, एन जब बहुत लार्ज होगा ना तो sequence of every term will be neighbourhood of a single number and that number is a limit. तो यहाँ ऐसा नहीं होगा, कभी जीरो आ जाएगा, कभी जीरो पॉइंट वन आ जाएगा, कभी जीरो पॉइंट टू आ जाएगा, कभी जीरो पॉइंट नाइन आ जाएगा। मतलब जीरो और वन के बीच कुछ भी आ सकती है रैंडमली, चाहे एन कितना लार्ज ले ले। तो ये यूनिक नंबर नहीं आएगी क्योंकि हर बार यूनिक नहीं आएगी। तो लिमिट अगर एग्जिस्ट करेगी तो यूनिक होनी चाहिए। तो इट्स नॉट लाइक कि एन लार्ज हो गया तो एन रूट एन की वैल्यू और उसकी इंटीग्रल वैल्यू सेम होगी, तब जीरो आ सकती थी। तो ऐसा तो है नहीं, गैप बहुत ज़्यादा डिफरेंस गैप रहेगा एन में, है ना, रूट एन में और उसके इंटीजर वैल्यू में गैप तो रहेगा, दैट विल नॉट बी, ठीक है। हम्म, तो ये मिस्टेक उसमें हुआ है। थैंक यू। हाँ, और बचा आपका क्वेश्चन? हाँ क्वेश्चन है ना, हम्म, ठीक है।
Sir fifth.